नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं खबर पीटीआई अध्यापकों के लिए और ड्राइंग अध्यापकों के लिए। तो साथियों, तारीख हुई सात दिसंबर और कार्मिक अनशन के दिन हुए एक पूरे, लेकिन अभी तक नहीं है कोई सरकार की ओर से इन पीटीआई शिक्षकों की बहाली का कोई सकारात्मक इंतजाम, ना है कोई सकारात्मक पहल। तो साथियों, इसीलिए संघर्ष समिति बोली, भय की स्थिति में है कर्मचारी और ड्राइंग अध्यापकों पर भी मंडराया नौकरी जाने का साया। क्या है पूरी इंफॉर्मेशन? पूरी इंफॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को शुरू से अंत तक देखना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लग रही है। और इस वीडियो का शेयर रुकना नहीं चाहिए, इस वीडियो को इतना अधिक फैलाओ ताकि ये वीडियो जाए उन सरकार के नुमाइंदों के पास जिनकी जिम्मेदारी है इन पीटीआई शिक्षकों की बहाली, और उनको पता चले इन पीटीआई शिक्षकों का दर्द, इन पीटीआई शिक्षकों के परिवार के लोगों का दर्द, इन पीटीआई शिक्षकों की बदतर हालत का दर्द और उस परिवार की बदतर हालत का डर और बदतर हालत की स्थिति, क्योंकि आर्थिक स्थिति बहुत ही बुरी हो चुकी है इन पीटीआई शिक्षकों की साथियों। तो ये वीडियो रुकनी नहीं चाहिए। और पूरी खबर इस प्रकार है। हरियाणा शारीरिक शिक्षक संघर्ष समिति कैथल ने एक सौ पचहत्तरवें दिन भी जिला सचिवालय पर धरना दिया। धरने पर दर्शन नैन, मनोज कुमार, राजेंद्र मान व करतार सिंह रहे। धरने की अध्यक्षता सतपाल शर्मा व मंच का संचालन संदीप कुमार ने किया। विजेंद्र मोर प्रधान हरियाणा विद्यालय अध्यापक संघ ने कहा कि हरियाणा का कर्मचारी, मजदूर, किसान वर्ग तो सभी के सभी सड़कों पर आंदोलन कर रहे हैं। सरकार की दमनकारी नीति व जन विरोधी नीति के कारण जनता में आक्रोश बढ़ रहा है। तो कर्मचारी आज भय की स्थिति में है। सरकार ने जैसे ही उन्नीस सौ तिरासी पीटीआई के नौकरी से बाहर का रास्ता दिखाया, ड्राइंग टीचर पर भी नौकरी जाने का खतरा मंडराया हुआ है। यदि समय रहते हरियाणा सरकार ने उन्नीस सौ तिरासी पीटीआई को पुनः ज्वाइन नहीं करवाया तो आंदोलन और तेज किया जाएगा। तो साथियों, यदि आपको चैनल द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लग रही है तो ये वीडियो रुकनी नहीं चाहिए। ये वीडियो इतनी फैले कि पीटीआई शिक्षकों की ये आवाज़ सरकार के नुमाइंदों के दिल में जाकर बोले और पीटीआई शिक्षकों की जो जोश और आक्रोश की बोली है वो उनके दिल में जाकर बोले और पीटीआई शिक्षकों का जो आर्थिक कमजोरी है वो उनका दया बनकर जाए और उनकी एक ढाल बनकर जाए उन सरकार के नुमाइंदों के पास, और वो सरकार के नुमाइंदे कुछ सोचें इनके परिवारों के बारे में और इनके बारे में और करें इनकी जल्द से जल्द बहाली, ताकि इनकी भी जिंदगी और इनके परिवारों की जिंदगी आ जाए पटरी पर और वे भी जीवन यापन करें उसी सामान्य स्तर के साथ जैसा वो करते थे। तो साथियों, सरकार के नुमाइंदों को सोचना भी चाहिए मानवता के धर्म के कारण और साथियों लोकतंत्र के कारण, क्योंकि हम एक लोकतंत्र के वासी हैं और मानवता हमारा धर्म है और मानवता का यहाँ पर हरण हो चुका है, क्योंकि पीटीआई शिक्षकों को उनकी नौकरी से बहाल जब तक नहीं किया जाएगा, हम कहेंगे मानवता का हरण है और लोकतंत्र का भी हरण है। तो इन दोनों का बचाव भी तभी होगा जब सरकार इनकी शिक्षकों की बहाली करेगी और इनकी मांगों को पूरा करके इनको स्कूल अलॉट करेगी और इनको नौकरी पर लौटाएगी। तो साथियों, ये थी आज कैथल से पीटीआई शिक्षकों और ड्राइंग अध्यापकों से संबंधित अपडेट। यदि आपको अपडेट अच्छी लगती है तो चैनल की मोटिवेशन के लिए कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसी लगी और चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करना और दूसरे लोगों को भी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए प्रोत्साहन देना और सलाह देना ताकि आपको मिलती रहे सटीक जानकारी सटीक विश्लेषण के साथ सही समय पर। तो धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।